नमस्कार दोस्तों, Concept Plus Academy के ई लर्निंग प्रोग्राम में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम माइक्रोस्कोपी के बारे में बात कर रहे थे। इस वीडियो में हम बात करेंगे माइक्रोस्कोपी से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण पॉइंट, ब्राइट या लाइट फील्ड माइक्रोस्कोपी। माइक्रोस्कोप से जुड़े जो फिजिक्स के कॉन्सेप्ट है वो पिछले वीडियो में मैंने आपको अच्छे से समझा दिए हैं। इमेज कैसे बनती है, जो लाइट के कॉन्सेप्ट है वो भी अच्छे से पिछले वीडियो में क्लियर हो गए हैं। अब हम एक-एक माइक्रोस्कोप के बारे में बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम बात कर रहे हैं ब्राइट या लाइट फील्ड माइक्रोस्कोपी। दोस्तों, इस माइक्रोस्कोपी के नाम से आपको एक चीज़ याद रखनी है। वैसे तो साफ-साफ बोला गया है BRIGHT_FIELD, मतलब जो बैकग्राउंड है वो आपको ब्राइट या लाइट दिखाई देगा, चमकीला दिखाई देगा। और जो स्पेसिमेन है वो क्या होना चाहिए, फिर डार्क होना चाहिए। कहने का मतलब माइक्रोस्कोपी का नाम जो बैकग्राउंड है उसके अकॉर्डिंग रखा गया है। BRIGHT_FIELD MICROSCOPY का मतलब है बैकग्राउंड जो है वो ब्राइट है, तो फिर स्पेसिमेन कैसा होना चाहिए, डार्क होना चाहिए। तो इस माइक्रोस्कोपी में आप इसके नाम से ही एक बात क्लियर कर लें कि BRIGHT_FIELD MICROSCOPY मतलब बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, ब्राइट, तो स्पेसिमेन कैसा होना चाहिए, डार्क। तो ये इसका अर्थ यह हुआ कि माइक्रोस्कोप का नाम बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग रखा जाता है। अगर बैकग्राउंड ब्राइट है तो क्या बोला गया, BRIGHT_FIELD MICROSCOPY या लाइट फील्ड माइक्रोस्कोपी। यहां से आपको एक बात समझ में आ गई कि स्पेसिमेन डार्क होना चाहिए। अगर आपको स्पेसिमेन को डार्क करना है तो इसके लिए क्या करेंगे, स्टेन करेंगे। उस स्पेसिमेन को अभिरंजित किया जाएगा, तभी डार्क हो सकता है। BRIGHT_FIELD MICROSCOPY में आपको एक बात याद रख लेनी है कि स्पेसिमेन डार्क होना चाहिए, और स्पेसिमेन को डार्क करने के लिए उसको स्टेन या अभिरंजित करना जरूरी होगा। कुछ अभिरंजक या स्टेन के नाम मैं आपको बता रहा हूं। जैसे आपको न्यूक्लियस या केंद्रक को अभिरंजित करना है तो मिथाइल ब्लू नामक स्टेन का यूज करेंगे।
बैक्टीरिया की स्टेनिंग के बारे में हम पहले अच्छे से बात कर चुके हैं। ग्राम स्टेनिंग, अगर बैक्टीरिया को BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY में देखना है तो उसको ग्राम स्टेनिंग से गुजरना पड़ेगा। स्मूथ मसल्स या चिकनी पेशियाँ, इनको स्टेन करने के लिए पुक्सेन नाम का एक स्टेन है, इसको भी आपको याद रखना है। स्मूथ मसल्स के स्टेन के लिए किस अभिरंजक का इस्तेमाल किया जाता है। एक बात और आप अच्छे से याद रख लें कि इस माइक्रोस्कोपी द्वारा लाइव सेल, जीवित सेल की स्टडी नहीं की जा सकती, क्योंकि लाइव सेल ट्रांसपेरेंट होती है। अब ट्रांसपेरेंट इसमें रह नहीं सकती क्योंकि स्पेसिमेन कैसा होना चाहिए, डार्क होना चाहिए। और डार्क किससे होगा, स्टेन से। तो ये स्टेन टॉक्सिक होते हैं, सेल को क्या कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं। स्टेन कैसे होते हैं, टॉक्सिक होते हैं, सेल को नष्ट कर देते हैं। BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY में यही बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि इसमें जीवित कोशिका, लाइव सेल की स्टडी नहीं की जा सकती। कारण देखिए, लाइव सेल ट्रांसपेरेंट होती है, पारदर्शी होती है, लेकिन BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY में स्पेसिमेन डार्क होना चाहिए और ये डार्क करने के लिए स्टेन करना पड़ेगा और ये स्टेन टॉक्सिक होते हैं जो सेल को नष्ट कर देते हैं। लेकिन एक बात आप यहाँ पर याद रखें, कुछ ऐसी सेल जो पिगमेंटेड होती है तो वो डार्क ही होगी, कोई रंग लिए हुए होगी। जो पिगमेंटेड सेल है जिनमें क्लोरोफिल है मान लीजिए, उनकी स्टडी इस माइक्रोस्कोपी द्वारा की जा सकती है। और एक आखिरी पॉइंट, BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY का मैक्सिमम मैग्निफिकेशन 1300 गुना होगा, इससे ज्यादा करने पर इमेज ब्लर हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY। एक एक बात बिल्कुल सिंपल है। ब्राइट के बाद हम बात करेंगे डार्क फील्ड माइक्रोस्कोपी, उसके बाद फ्लोरोसेंस माइक्रोस्कोपी। एक पर्टिकुलर ऑर्डर में हम पढ़ेंगे ताकि आने वाली माइक्रोस्कोपी आपको आसानी से समझ में आए। अभी इस वीडियो में आपको BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY क्लियरिटी के साथ देखनी है।
इंपॉर्टेंट बात, बैकग्राउंड कैसा होगा? ब्राइट, तो स्पेसिमेन कैसा होगा? डार्क। और इस डार्क के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? स्टेन। न्यूक्लियस, बैक्टीरिया और स्मूथ मसल्स के लिए कौन-कौन से स्टेन हैं ये मैंने आपको बता दिए हैं। इस स्टेन के कारण ही सेल क्या हो जाती है? नष्ट हो जाती है। इसलिए BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY में जीवित कोशिका का अध्ययन नहीं किया जा सकता। एक चीज याद रखनी है, जिन सेल में पिगमेंट या वर्णक होते हैं जैसे क्लोरोफिल, उन कोशिकाओं की स्टडी की जा सकती है। और BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY में मैग्निफिकेशन या मैक्सिमम मैग्निफिकेशन 1300 गुना होगा, इससे ज़्यादा होने पर इमेज ब्लर आएगी। तो ये था BRIGHT_FIELD_MICROSCOPY। Thank you.